तोई गुजरात के अरावली में मौनसुन सीजन की केवल 25 प्रतिशत बारिश हुई है जिसमें की तालाबों और नदियों का जलस्तर काफी कम हो गया है किसान काफी जादा चिंतित है खासकर अगले रभी सीजन में जब जिले में सबसे जादा गेहूं की फसल बोई जाती है और 5-6 गुना पानी की जरूरत होगी है लेकिन इस बार नदियों का जलस्तर काफी कम हो गया है और किसानों की चिंता बढ़ गई है साथी साथ दूसरी तरफ पानी की कमी के कारण प्रशासन भी काफे जादा प्रेशा नजर आ रहा है किसानों को पानी उपलब्द कराने की कोशिश में फिलाल प्रशासन जुटा हुआ है इस साल जो बारिस होनी चाहिए थी उतनी हमारे जिल्ले में भारिस हुई नहीं है जिसके कारण जो बांध बदे हुए है उसमें पानी कम हुआ है तो अभी पानी कम होने के कारण किसानों में एक चिंता का विशाई आया है कि हमारा आने वाला रवी पाक है और जो गर्मियों का पाक है उसके लिए पानी सायद नहीं मिलेगा ऐसी चिंता अभी किसानों में सायद फ्यली हुई है तो हम गवर्मेंट से ऐसी ही मांग करते हैं कि जो पाइप लाइन डाली हुई है अभी जो नर्मदा की उसमें पानी दिया जाए और वो उससे डेम को बरा जाए तो आने वाले समय के अंदर जो किसानों की जो चिंता है वो दूर हो जाएगी कि पानी नहीं मिलेगा कि अर्वली जी ने में अभी बारिस बहुत कम है अभी वर्वली जी में तीन मेजर डेम आए हुए वातरग माजम मेश्व अभी वो डेमों में अभी ओन एंवरेट 25-30 परसंट पानी का चत्ता है अभी उसमें हमारा सर्दा सरोड़ डेम और फ्लू हुआ है तो सर्प्लस व कि अज साम से में सिवन्टी फाइब की सक पानी चालू करेंगे अर्वली तहसील की जीवादोरी समान तीन जो मुख्य बांध है माजम मेश्व और वातरग बांध उस बांध में बारिस कम होने की वज़ज़ से 25-30 तका जो पानी है वो पानी होने की वज़ज़ से जो किसा अभी से चिंता में हैं क्योंकि आगे के समय में जब सर्दी और गर्मी का मौसम आता है तब खेती करने के लिए पानी की जरूरत पड़ेगी और जो अर्वली जीले के जो किसान है उनका मुख्य आदार है वो ये तिन जो बांध है मैसुओ माजम और वातरग उस पे रहा उसको लेके चिंता तूर है प्रसासन तंत्र है प्रसातन तंत्र ने जो नर्मदा नदी है वहां से 150 क्यूसेक पानी है जो माजम डेम और मातरग डेम में सुरू किया है और जिसको लेके जो बांधों में पानी था वो पानी की स्थीती बरकरार रहे और किसानों को आगे के स जैसे चिंटा में है क्योंकि बांदों में जो पानी है वो पानी जो खेती है खेती को नहीं मिल सेगा उसको लोके किसान चिंटा तुर बने है रावली गुजराच से मैं समीर बलोच